नमस्कार भाइयों और बहनों, अब मैं आपको मिशन टीम के सदस्यों का परिचय कराऊंगी। मुकेश जी अपनी सहजता और नम्रता के लिए सैनी समाज में प्रसिद्ध है, देश विदेश की सामाजिक संस्थाओं के पदों पर कार्यरत है एवं कर्मठ स्वाभिमान के लिए जाने जाते हैं। ये महेश कुमार सैनी हैं और आश्रम के निवासी हैं। आप व्यवसाय में सफल होने के साथ साथ सामाजिक कार्यों में भी काफ़ी सक्रिय हैं। आप सबको साथ लेकर चलते हैं। ये सत्यप्रकाश सैनी हैं और होलंबी के निवासी हैं। सैनी समाज में ये बेहद सक्रिय और प्रगतिशील स्वभाव के हैं। ये श्रीमती द्रौपदी वर्मा हैं और नांगलोई की निवासी हैं। इन्होंने जीबी पंत अस्पताल में एएनएस के पद पर कार्य किया तथा सैनी समाज के लिए सामाजिक गतिविधियों में अपनी जिम्मेदारी निभाई। ये करावल नगर निवासी श्रीमती साधना सैनी हैं। ये कर्मठ एवं जुझारू कार्यकर्ता के रूप में अपनी पहचान रखती है। ये जयकिशन बंसल हैं और सैनी इंक्लेव के निवासी हैं। ये सैनी समाज में पूर्व महासचिव, ओजस्वी वक्ता हैं और वह कानून के नियमों में अच्छे जानकार हैं। ये महेंद्र सिंह हैं और पालम के निवासी हैं। हर कोई उन्हें टेंट व्यवसाय के लिए जानता है और वे सामाजिक कार्यों में पूर्ण सहयोग देने के लिए भी प्रसिद्ध हैं। ये पवन सैनी है और लामपुर का निवासी है। वह नरेला अनाज मंडी एसोसिएशन के कार्यकारी सदस्यों में से एक हैं और दिल्ली के कई गांवों या क्षेत्रों में कर्मठ के रूप में भी प्रसिद्ध हैं। ये प्रवीण सैनी हैं और पांडव नगर के निवासी हैं। ये ओबीसी आयोग के सलाहकार हैं और सभी इन्हें ईमानदार और समाजसेवी के रूप में जानते हैं। ये राजकुमार सैनी हैं और चाणक्यपुरी के निवासी हैं। स्वभाव से कर्मठ होने के साथ साथ क्षेत्र में भी इनकी अच्छी पकड़ है। ये राकेश सैनी हैं और मस्जिद मोठ के निवासी हैं। वो बहुत अच्छे सामाजिक कार्यकर्ता हैं और उसी के समर्थक हैं। ये संदीप सैनी हैं और रानीबाग त्रिगा के निवासी हैं। वह रानीबाग त्रिगा के चमकते सितारे हैं और इन्होंने कई लोगों के दिलों में एक सामाजिक और ईमानदार व्यक्ति के रूप में जगह बनाई है। ये तिलक राज सैनी हैं और मस्जिद मोठ के निवासी हैं। उन्होंने कई वर्षों तक सरकारी नौकरी के साथ साथ सामाजिक गतिविधियों में भी भाग लिया है। वो हनुमान मंदिर और नीलम माता मंदिर के मुख्य सेवादार भी हैं। ये वेद प्रकाश सैनी हैं और खिड़की के निवासी हैं। उन्हें सहकारी समितियों में सर्वश्रेष्ठ महासचिव के रूप में सम्मानित किया गया है। वह धार्मिक समर्थक के साथ साथ कई सामाजिक गतिविधियों से जुड़े हुए हैं। ये विकास सैनी हैं और भोरगढ़ के निवासी हैं। वो समाज की सामाजिक और आर्थिक गतिविधियों में बहुत मुख्य सहयोगी हैं।
मैं मिशन परिवर्तन से जुड़ चुकी हूँ। आप भी 8 सितंबर को अपना वोट देकर मिशन परिवर्तन को सफल बनाएँ।